Welcome back to our channel. आज हम देखते हैं कि कंपनी का इनकॉर्पोरेशन किस तरह से करते हैं, यानी क्या क्या फॉर्मेलिटी है जिसके बाद आप अपनी कंपनी को इनकॉर्पोरेट कर लेते हैं। चलिए देखते हैं। Incorporation of a company, पहला promotion. First stage, a person और अ ग्रुप, ठीक है, agree to start business in the form of company. These person are called the promoter. Promoter वो व्यक्ति होता है जिसके पास सबसे पहले आइडिया आता है कि किस कंपनी का काम करना है, किस टाइप का कंपनी खोलना है। या तो वो एक पर्सन हो सकता है या एक ग्रुप ऑफ पर्सन हो सकता है, ठीक है। तो ये सबसे पहला स्टेज होता है और इसको बोलते हैं प्रमोटर, यानी जिसने कंपनी की सबसे पहले शुरुआत की है वो प्रमोटर है, ठीक है। अब दूसरा आता है इनकॉर्पोरेशन और registration of company. After getting the approval from ROC, Registrar of Companies, submit memorandum of association and article of association. जब आपके पास प्रमोशन मतलब आइडिया आता है कि एक काम करना है इस टाइप का, फिर आप क्या करते हैं, एक फॉर्म सबमिट करते हैं। कहाँ पे? ROC में, यानी registrar of companies. Registrar of companies का मतलब ऐसा गवर्नमेंट का डिपार्टमेंट जहाँ पे कंपनियों का रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया की जाती है और वहां पे उसका रिकॉर्ड रखा जाता है। तो आप वहां पे एक फॉर्म सबमिट करते हैं कि हमें इस नाम की कंपनी चाहिए। ROC उसको चेक करती है कि इस नाम से अगर ऑलरेडी कोई एग्जिस्ट कर रही है तो आपको बता देती है, अदरवाइज आपको वो मिल जाता है अगर कोई दूसरे एग्जिस्ट नहीं करती है तो। वहां से अप्रूवल होने के बाद आप उसमें सबमिट करते हैं मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन, MOA, ठीक है, memorandum of association and article of association, ठीक है जी। मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में आप सब्सक्रिप्शन की बात करते हैं शेयर वगैरह का, और आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में डायरेक्टर वगैरह जो होते हैं उन चीजों की बात करते हैं। ROC issued certificate of incorporation, the company thereafter comes into existence. जब सारी प्रक्रिया पूरी हो जाती है, यानी आपका नाम अप्रूवल हो गया, आपने MOA submit कर दिया, आपने AOA submit कर दिया, उसके बाद ROC check कर लेती है और उसके बाद आपको सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन दी जाती है। मतलब आपका जैसे बर्थ सर्टिफिकेट होता है उसी तरह कंपनी का सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन। उसके बाद आपकी कंपनी ओके हो जाती है कि हाँ आपको ये कंपनी मिल गई है। अब क्या होता है, capital contribution. Capital subscription जो है इसमें क्या करते हैं कि कंपनी को सबमिट करनी होती है कि भाई हमने जो 1 लाख का ऑथराइज कैपिटल लिया वो हमारी सब्सक्राइब हो चुकी है, ठीक है, हमारे शेयर होल्डर ने ले लिया है, उसका आपको डिक्लेरेशन देना पड़ता है वहां पे कि हाँ हमारे सब्सक्राइब हो चुकी है। सब्सक्रिप्शन के बाद commencement of business. A company has to obtain commencement of business certificate within 180 days from its incorporation. जब आपको सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन मिल जाता है उसके 180 दिन के अंदर अंदर आपको कमेंसमेंट ऑफ बिजनेस के लिए आपको फाइल करना होता है कि हाँ हमारा बिजनेस अब स्टार्ट हो चुका है, ठीक है।
सबसे पहले प्रमोशन, फिर उसके बाद आप सबमिट करते हैं फॉर्म, फॉर्म सबमिट होने के बाद मेमोरेंडम आर्टिकल जमा कर देते हैं। फिर आपको जो है कैपिटल कंट्रीब्यूशन का बताना पड़ता है कि हमने शेयर सब्सक्राइब करा लिया। उसके बाद आप सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन मिल जाता है और कमेंसमेंट ऑफ बिजनेस 180 दिन के अंदर अंदर आपको सबमिट कर देते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं कुछ और टॉपिक। प्रोस्पेक्टस। प्रोस्पेक्टस क्या होता है? जब भी कोई पब्लिक कंपनी मार्केट में पैसा के लिए रिक्वेस्ट करती है तो किस डॉक्यूमेंट में रिक्वेस्ट करती है, उस डॉक्यूमेंट को हम प्रोस्पेक्टस कहते हैं। A public company issue document called prospectus. कौन सी कंपनी? पब्लिक कंपनी है ना, पब्लिक कंपनी जो है वो प्रोस्पेक्टस इशू करती है मार्केट में। In which purpose for which the proceeds of the issue of security shall be used. इसमें वो बताती है कि वो जो पैसा आपसे कलेक्ट करेगी उसका क्या करेगी, ठीक है, किस पर्पस के लिए काम करेगी वो बताती है उसके अंदर। एक आता है इसमें सेबी। सेबी यानी Securities and Exchange Board of India, regulate for listed company. SEBI जो है वो लिस्टेड कंपनी को रेगुलेट करती है, उस पर वो सारा कुछ देखती है। अब आता है मिनिमम सब्सक्रिप्शन। मिनिमम सब्सक्रिप्शन जैसे शब्द लिखा है मिनिमम सब्सक्रिप्शन, यानी कम से कम कितना शेयर सब्सक्राइब हो जाना चाहिए कंपनी का, ठीक है। The prospectus must be subscribed and the amount payable on application 90%, यानी जो आपने सब्सक्रिप्शन के लिए दिया उसका मिनिमम 90% सब्सक्रिप्शन हो जाना चाहिए, तभी आपकी कंपनी लिस्टेड होगी। If minimum subscription is not received, application money shall be refunded within 15 days from the closure of the issue. अगर 90% सब्सक्रिप्शन नहीं होती है तो विदिन 15 दिन के अंदर जो है आपको उसके पैसे वापस देने पड़ेंगे पब्लिक को, ठीक है। अब लास्ट आता है प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस। प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस वो होता है जो इनकॉर्पोरेशन से पहले खर्चा होता है, जैसे incurred for incorporation of company. Example, कुछ एग्जांपल ले लेते हैं। रजिस्ट्रेशन फीस, ये रजिस्ट्रेशन फीस वो होता है जो आप फॉर्म सबमिट करते हैं आरओसी में कि हमें ये नाम का अप्रूवल के लिए चेक कर लीजिए, वो रजिस्ट्रेशन फीस। लीगल फीस, कुछ लीगल फीस जैसे ट्रेडमार्क वगैरह पता करना, इस टाइप के जो खर्चे का पता करते हैं किसी लॉयर वगैरह से, तो लीगल फीस टाइप के खर्चे होते हैं। प्रिपरेशन ऑफ प्रोजेक्ट रिपोर्ट, जैसे प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाते हैं कि हम क्या काम करेंगे, प्रोजेक्शन बनाते हैं प्रोजेक्ट रिपोर्ट, उसके लिए जो पैसा देते हैं वो। और होता है these expenses are written off from securities premium, capital reserve और the statement of profit loss account. ये जब आपका प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस हो जाता है कंपनी इनकॉर्पोरेशन के बाद, इसको आप राइट ऑफ करते हैं सिक्योरिटी प्रीमियम से और कैपिटल रिजर्व से, या नहीं तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से, ठीक है। तो इस तरह से हमने देखा कि किस तरह से हम इनकॉर्पोरेशन कंपनी करते हैं, सारी चीजें यहाँ पे क्लियर हो गया है, ठीक है।